tuni chidiya ki kahani. एक बार की बात है, एक छोटी सी चिड़िया नामक तुनी जंगल में रहती थी। वह एक साधारण सी चिड़िया थी, लेकिन उसमें एक अनूठी और अलग बात थी। वह बाजार में सोने की चूड़ियां बेचती थी। तुनी के पास बहुत सारी खूबसूरत चूड़ियां थी, जो उसने स्वयं बनाई थी। उसके पास एक छोटी सी दुकान भी थी, जो वह अपने घर के पास लगाकर चलाती थी। जंगल में रहने वाले जानवर और पक्षियों के बीच तुनी की दुकान बहुत प्रसिद्ध थी। वहां से सभी जानवर और पक्षी अपने लिए खूबसूरत चूड़ियां खरीदने आते थे। एक दिन जंगल में विशाल शोर मच गया। तुनी चिड़िया को लगा कि कोई अजनबी आया है। जब वह नजदीक गई तो उसने देखा कि एक बड़ी समृद्ध और भव्य शेरनी वहां खड़ी थी। तुनी चिड़िया को देखकर शेरनी ने मुस्कुराया और कहा, नमस्ते तुनी चिड़िया, मुझे एक खूबसूरत सोने की चूड़ी चाहिए। क्या तुम मुझे एक दिखा सकती हो? तुनी चिड़िया ने मुस्कुराते हुए उसे एक सुंदर सा चूड़ा दिखाया और कहा, यह चूड़ी मेरे स्वयं के हाथों से बनाई गई है। यह आपकी साधारणता को नकारात्मक ढंग से बदल देगी। शेरनी ने चूड़ी को देखा और बहुत प्रसन्न हुई। उसने चूड़ी को खरीद लिया और अपने घर की ओर रवाना हो गई। इसके बाद से जंगल में तुनी की चूड़ियां बहुत प्रसिद्ध हो गईं। उसकी चूड़ियों की सुंदरता और उनकी अलग-अलग डिजाइन को देखकर सभी जानवर और पक्षी हैरान रह गए। एक दिन एक अन्य बड़ी शेरनी ने तुनी के पास आकर कहा, तुनी, मुझे भी एक खूबसूरत चूड़ी चाहिए। क्या तुम मुझे एक दिखा सकती हो? तुनी ने शेरनी को देखा और मुस्कुराते हुए कहा, हाँ शेरनी जी, बिल्कुल। तुनी ने शेरनी को एक और खूबसूरत चूड़ी दिखाई और शेरनी ने भी खरीद ली। इस प्रकार तुनी ने अपनी बेचने की कला को बढ़ावा दिया और जंगल के सभी जानवर और पक्षियों को उनकी खूबसूरती से लुभाया। तुनी ने जंगल में अपने व्यापार को और बढ़ाया और उसकी दुकान बहुत प्रसिद्ध हो गई। उसकी चूड़ियां बाजार में भी बेचने लगी और वह अब जंगल और बाजार दोनों से अपना व्यापार करने लगी। तुनी चिड़िया ने जंगल में अपना स्वप्न पूरा किया और अपने परिवार को खुशी और संतोष से भरा जीवन दिया। उसकी इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि अगर हम किसी के लिए ईमानदारी से काम करें तो हमें सफलता जरूर मिलती है।
Like, comment, share and subscribe my channel for cartoon video.